हेलो साथियों, मैं पंकज वैष्णव आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस सेशन में। आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं लैब असिस्टेंट भूगोल के लिए अपना पाठ्यक्रम यानी कि सिलेबस क्या रहने वाला है। तो शुरुआत करते हैं आज के सेशन को। सबसे पहले हम देखते हैं कि भूगोल के लैब असिस्टेंट के लिए अपना परीक्षा की स्कीम क्या रहने वाली है। इसमें आपको मालूम होगा कि ये टोटल 300 अंकों का होने वाला है, जिसमें 100 अंकों का भाग अ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और 200 अंकों के लिए अपने मेन सब्जेक्ट यानी कि भाग ब में भूगोल के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इस प्रकार ये टोटल 300 अंकों का होगा और हमें 3 घंटे मिलेंगे। अब भाग अ में और भाग ब में क्या-क्या बातें की गई है। भाग अ में आपको जानकारी होगी कि राजस्थान के सामान्य ज्ञान और करंट अफेयर्स के बारे में बोला गया है, जैसे कि राजस्थान का इतिहास है, कला, संस्कृति, साहित्य, परंपराएं, विरासत, राजस्थान का भूगोल इत्यादि, इनके बारे में क्वेश्चन हमें देखने को मिलेंगे 100 अंकों के। एक क्वेश्चन 2 अंक का होगा, यानी कि यहां पर आपको 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वहीं भाग ब के अंतर्गत अपने मेन सब्जेक्ट भूगोल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसका सिलेबस अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। इसमें 200 अंकों के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, प्रत्येक क्वेश्चन 2 अंक का होगा, तो इस प्रकार यहां पर 100 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। यहां 50 क्वेश्चन, यहां 100 क्वेश्चन, यानी कि टोटल 150, 150 क्वेश्चन हमें देखने को मिलेंगे। इस प्रकार ये 300 अंक का हो जाएगा, 3 घंटों का हमें समय मिलेगा। कुछ बेसिक बातें हैं, जैसे कि क्वेश्चन जो होंगे वो बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप का ये पेपर होगा। इसमें मिनिमम आपको 40% अंक लाने होंगे। इसका मतलब क्या है कि आपकी कॉपी तभी चेक होगी जब आप 40% मार्क्स लाओगे, और आपका सिलेक्शन किस आधार पर होगा, वो कट ऑफ के हिसाब से होगा, जैसे अन्य एग्जाम में होता है। ध्यान देने वाली बात यहां यह है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी कितनी, 1/3, 1/3 भाग जो है वो नेगेटिव मार्किंग होगी। ये तीन बातें आपको पता होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं मेन आज की बात पे कि भाग ब भूगोल के अंतर्गत अपना सिलेबस क्या-क्या रहने वाला है। लंबा सिलेबस है, एक एक टॉपिक को हम देख लेते हैं, साथ ही हम ये बात भी करेंगे कि इसको पढ़ना कैसे है। तो भाग ब भूगोल के अंतर्गत पहला टॉपिक है भूगोल एक समाकलित विषय के रूप में भूगोल की शाखाएं और भौतिक भूगोल का महत्व। ये जो पहला टॉपिक है इसके अंतर्गत हमें बात करनी होती है, हमें क्या पढ़ना होता है, भूगोल के बारे में बेसिक सब्जेक्ट का नॉलेज नहीं, बल्कि भूगोल आया कैसे है, इसके प्रमुख भूगोलवेत्ता कौन-कौन से हैं, भूगोल के जनक कौन से माने जाते हैं, मानव भूगोल और भौतिक भूगोल के अंतर्गत कौन-कौन से भूगोलवेत्ता प्रमुख रूप से आए हैं, भूगोल को किन किन शाखाओं में बांटा जा सकता है और अन्य विषय के साथ भूगोल का कैसे इंटरलैप होता है। तो ये बेसिक बात है। दूसरा टॉपिक है पृथ्वी की उत्पत्ति एवं विकास। यहां से अपना मेन भौतिक भूगोल का पार्ट शुरू हो जाता है। पृथ्वी की उत्पत्ति और विकास के अंतर्गत हमें क्या पढ़ना होता है कि सबसे पहले बिग बैंग थ्योरी क्या कहती है, बिग बैंग कब हुआ था, फिर धीरे धीरे कैसे सूर्य बना, नेबुला, ये सारी चीजें, तारे बने, उसके बाद अपनी पृथ्वी का विकास कैसे होता है और साथ ही फिर पृथ्वी पर जीवन कैसे आया, ऑक्सीजन कैसे बनी, ये सारी चीजें। तीसरा है पृथ्वी की आंतरिक संरचना। आंतरिक संरचना मतलब पृथ्वी के अंदर की संरचना, जैसे कि आप पढ़ते हो क्रस्ट है, मेंटल है, कोर है, तो इसकी थिकनेस कितनी है, इसके अंतर्गत कौन-कौन से तत्व मुख्य रूप से पाए जाते हैं, मैग्मा क्या है, लावा क्या है, ये सारी चीजें। चौथा टॉपिक है महासागरों एवं महाद्वीपों का वितरण। आप सभी जानते होंगे कि पृथ्वी जैसी आज है करोड़ों साल पहले ऐसी नहीं थी। पूरे महाद्वीप एक हिस्सा था और पूरा महासागर एक हिस्सा था, जिसे पेंजिया, पैंथालासा ये कहते हैं। और अलग-अलग थ्योरी, जिसमें प्रमुख रूप से अल्फ्रेड वेगनर की थ्योरी है, उन्होंने कहा कि ये धीरे-धीरे पेंजिया दो भागों में टूटा और ये दो भाग आगे आगे करते करते और भागों में टूटते गए और हिमालय का निर्माण भी इसी दौरान होता है। ये सारी चीजें हमें देखनी होती है। पांचवा टॉपिक है शैलों का प्रकार एवं विशेषताएं। शैलें मतलब रॉक्स के बारे में, तो रॉक्स अलग-अलग प्रकार की कौन सी होती है, जैसे आग्नेय चट्टान कैसी है, कायांतरित चट्टान क्या है, अवसादी चट्टान क्या है और इनमें प्रमुख रूप से विशेषता क्या है एक-एक चट्टानों की। छठा है भू आकृतिक प्रक्रिया यानी कि जियोमॉर्फिक प्रोसेस। ये पहाड़, पठार, मैदान कैसे बनते हैं, कौन-कौन से प्रोसेस इसमें इन्वॉल्व होते हैं, बहुत ही कुछ बेसिक बातें हमें देखनी होती है। फिर अपना स्थल रूप एवं उनका विकास, ये इस छठे टॉपिक का ही एक अगला भाग है जिसमें हमें यह देखना होता है कि पहाड़, पठार, मैदान प्रमुख रूप से कहां-कहां पाए जाते हैं और ये कैसे बने हैं। आठवां टॉपिक है वायुमंडल का संगठन एवं संरचना। हम जानते हैं कि पृथ्वी के जस्ट ऊपर वायुमंडल से लेकर अंतरिक्ष तक वायुमंडल को मुख्य रूप से पांच परतों में बांटा गया है, जैसे कि क्षोभ मंडल है, समताप मंडल है, मध्य मंडल है, इस प्रकार से पांच परतें हैं। तो इनके बारे में हमें कुछ बेसिक विशेषताएं देखनी होती है कि किस किस में कौन सा तत्व पाया जाता है, ओजोन परत किस में मिलती है, उसकी थिकनेस कितनी होती है, किसमें किस परत में तापमान बढ़ता है, किस परत में तापमान घटता है, ये सारी चीजें देखनी होती है। नौवां टॉपिक है सूर्य का तप, ऊष्मा का संतुलन और तापमान वितरण। हम जानते हैं कि पृथ्वी को मुख्य रूप से तापमान कहां से मिलता है? सूर्य से। लेकिन पृथ्वी के वायुमंडल को जो है वो पृथ्वी की वजह से, पृथ्वी सूर्य का तापमान ग्रहण करती है और बदले में वापस रिफ्लेक्ट करती है, तो इसी रिफ्लेक्शन से इसी रिफ्लेक्शन से वायुमंडल गर्म होता है। तो ये कैसे ऊष्मा बजट बना रहता है, कैसे पृथ्वी ना ज्यादा गर्म हो पाती है ना ज्यादा ठंडी हो पाती है, इसको पढ़ना होता है। दसवां टॉपिक है वायुदाब और वायुमंडलीय परिसंचरण। तापमान की वजह से आपको पता होगा कि प्रेशर बनता होगा, वायुमंडलीय दबाव बनता होगा, और इसी वायुमंडलीय दबाव के ऊंचे नीचे होने की वजह से पृथ्वी पर पवनें चलती है और इसकी वजह से अलग-अलग वायुदाब की पेटियां बनती है। मुख्य रूप से हमें इस टॉपिक में यह पढ़ना होता है। नेक्स्ट है अपना वायुमंडल में जल वाष्पीकरण।
संघनन, वर्षण का प्रकार और वितरण। सूर्य की तापमान की वजह से कैसे पानी वाष्पीकृत होके ऊपर उठता है, उसका संगठन होता है, बादल बनते हैं, वापस बारिश होती है, नदियां चलती है और ये एक प्रकार से जल का साइकिल चलता रहता है। हमें ये चीज पढ़नी होती है। फिर है विश्व की जलवायु में जलवायु का वर्गीकरण कोपेन के अनुसार, ये हरित गृह प्रभाव क्या है, भूमंडलीय उष्मन क्या है, जलवायु परिवर्तन क्या है। बेसिकली हमें ग्लोबल वार्मिंग है, क्लाइमेट चेंज है, ये सारी चीजें पढ़नी होती है। और मुख्य रूप से हमें कोपेन के अनुसार विश्व के जलवायु का कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है वो पढ़ना होता है। नेक्स्ट है जलीय चक्र और अंत समुद्री उच्चावच। जलीय चक्र तो एक टॉपिक अभी हमने देखा, उसके अंतर्गत भी पढ़ना है, इसमें भी हमें हाइड्रोलॉजिकल साइकिल के बारे में पढ़ना है। एक है अंत समुद्री उच्चावच, मतलब समुद्र के अंदर भी बहुत छोटे मोटे पहाड़ पाए जाते हैं, ऐसे पहाड़ जो ऊपर से तीखे हैं, ऐसे पहाड़ जो ऊपर से समतल है। इसके अलावा विश्व की सबसे गहरी खाइयां भी समुद्र के अंतर्गत पाई जाती है, ये हमें पढ़ना होता है। फिर है तापमान एवं लवणता का वितरण, महासागरीय तरंगे, ज्वार भाटा और धाराएं, यानी कि समुद्र का पानी किस प्रकार से मूवमेंट करता है, जैसे कि धाराओं के रूप में, ज्वार भाटा के रूप में, तरंगों के रूप में, और समुद्र के पानी पर तापमान और लवणता का क्या इफेक्ट पड़ता है, और इसी की वजह से पृथ्वी पर तापमान का वितरण सही तरीके से हो पाता है। ये चीजें पढ़नी होती है। नेक्स्ट टॉपिक में हमें जैव मंडल, पारिस्थितिकी तंत्र और बायोम, यानी कि एनवायरमेंट का कुछ बेसिक हिस्सा। इसके अलावा जैव भू रासायनिक जल चक्र, जैसे कि जल चक्र है, कार्बन है, ऑक्सीजन है, कैसे ये पैदा होती है, वायुमंडल में जाती है, वापस आती है, और इस प्रकार ये कैसे चक्र चलता रहता है। कुछ इंपॉर्टेंट चक्र हमें जैसे कि नाइट्रोजन है, सल्फर है, इन चक्र के बारे में हमें देखना होता है। नेक्स्ट टॉपिक है जैव विविधता और उसका संरक्षण। अलग अलग प्रकार के जीव जंतु, अलग अलग प्रकार की कौन सी वनस्पतियां हैं और उनको बचाने के लिए सरकार के माध्यम से जैसे राष्ट्रीय उद्यान है या टाइगर रिजर्व है, इनके बारे में हमें देखना होता है। फिर ये थे वर्ल्ड के टॉपिक। अब आ जाते हैं हम पर, पर्टिकुलरली भारत के संदर्भ में। तो भारत के संदर्भ में भारत की स्थिति, आकार और पड़ोसी देश, भारत कौन सी दो अक्षांश रेखाओं के बीच में, कौन सी दो देशांतर रेखाओं के बीच में है, भारत की लंबाई चौड़ाई कितनी है, पड़ोसी देश कितने हैं, जलीय सीमा कितनी है, स्थलीय सीमा कितनी है, पड़ोसी देशों में सबसे बड़ी बाउंड्री किसके साथ लगती है, ये कुछ बेसिक बातें हैं। फिर है भू आकृतिक खंड भारत के हिसाब से, कैसे उत्तर में हिमालय है, फिर उत्तर का विशाल मैदान है, थार का मरुस्थल है, प्रायद्वीपीय पठार है, तटीय मैदान है, द्वीप समूह है, इनके बारे में बेसिक बातें पढ़नी होती है। नेक्स्ट है जल संपर्क की संकल्पना और हिमालय एवं प्रायद्वीपीय भारत के अपवाह तंत्र। मुख्य रूप से हमें नदियों के बारे में देखना होता है कि हिमालय से कौन-कौन सी नदियां आती है और प्रायद्वीपीय हिस्से से कौन-कौन सी नदियां निकलती है, कहां से निकलती है, कहां को जाती है, बंगाल की खाड़ी में जाती है, अरब सागर में जाती है, कौन सी सहायक नदियां हैं और इस पे प्रमुख रूप से कौन से बांध बने हुए हैं। नेक्स्ट टॉपिक है मानसून जलवायु, इसको प्रभावित करने वाले कारक, क्रियाविधि। प्रमुख रूप से इस टॉपिक में ये इतना बड़ा जो टॉपिक लिखा हुआ है, इसमें प्रमुख रूप से हमें भारत की जलवायु जो कि मानसूनी जलवायु है उसके बारे में देखना होता है। ये जलवायु, मानसूनी जलवायु बनती कैसे है, इसकी अरब सा, सागर वाली शाखा कौन सी है, बंगाल की खाड़ी वाली शाखा कौन सी है, कैसे भारत में कहीं ज्यादा बारिश होती है, कहीं कम बारिश होती है, और अल्टीमेटली ये वापस मानसून जब रिटर्न हो जाता है तब कहां पर बारिश होती है। इसके अलावा कोपेन के अनुसार भारत के जलवायु को कैसे वर्गीकृत किया गया है, कुछ टेक्निकल चीजें हैं वो देखनी होती है। फिर नेक्स्ट टॉपिक है वनों का प्रकार एवं वितरण। भारत में प्रमुख रूप से कौन-कौन से वन पाए जाते हैं, उष्णकटिबंधीय सदाबहार या उष्णकटिबंधीय पर्णपाती या एकदम शुष्क वन, ये कौन से कौन से प्रकार के वन है और इनमें प्रमुख रूप से कौन सी वनस्पति पाई जाती है और ये वन कहां-कहां मिलते हैं। नेक्स्ट है मृदा का वर्गीकरण यानी मिट्टी के बारे में। भारत में प्रमुख रूप से कौन-कौन सी मिट्टियां पाई जाती है, आईसीएआर के द्वारा इसका वर्गीकरण कैसे किया जाता है, इनकी विशेषताएं कौन सी है, इनमें कौन सी फसल लगाई जाती है, किन तत्वों की कमी होती है, कौन से तत्व ज्यादा देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है आपदाएं। भारत के संदर्भ में हमें आपदाओं के बारे में, आपदाएं मतलब जैसे कि भूकंप हो गया, जैसे कि आपका साइक्लोन हो गया, इनकी विशेषता कैसे, ये कैसे बनते हैं और भारत में प्रमुख रूप से कौन से क्षेत्र आपदाओं से, कौन-कौन सी आपदाओं से ज्यादा प्रभावित रहते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है आपका मानचित्र। ये जो ट्वेंटी फोर्थ, चौबीसवां टॉपिक है, यहां से लेकर आपके लगभग तीस नंबर टॉपिक तक हमें कुछ प्रैक्टिकल एस्पेक्ट देखने होते हैं भूगोल के संदर्भ में। जैसे कि 24 में हमें मानचित्रों के बारे में, मानचित्र किस किस प्रकार के होते हैं, उन्हें कैसे कैसे बनाया जाता है, जैसे कि इसमें अक्षांश और देशांतर का यूज किया जाता है। तो इसी टॉपिक के अंतर्गत हमें मानचित्र बनाना भी सीखना है और इसी टॉपिक के अंतर्गत हमें यह भी देखना है कि प्रमुख रूप से कौन सी अक्षांश है, कौन सी देशांतर है और समय का निर्धारण देशांतर के हिसाब से कैसे होता है। भारत के संदर्भ में भी कैसे कर्क रेखा आठ राज्यों से होकर गुजरती है और साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर जो है वो पांच राज्यों से होकर गुजरती है, कौन से क्षेत्र से होकर गुजरती है, ये सारी चीजें हमें देखनी होती है। छब्बीसवें टॉपिक में भी हमें, मैंने बताया अभी आपको कि मानचित्र का प्रक्षेप कैसे होता है, ये हमें देखना होता है। सत्ताईसवें टॉपिक में भी हमें ये स्थलाकृतिक मानचित्रों का अध्ययन करना होता है, ये प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है। नेक्स्ट है अट्ठाईसवां, इसमें वायु फोटोग्राफ, कैसे एरियल फोटोग्राफी के मदद से पृथ्वी के अलग-अलग हिस्सों का प्रोजेक्शन किया जाता है, एक्यूरेट थ्री डी डायमेंशन बनाया जाता है। उनतीसवें टॉपिक में भी हमें कुछ प्रैक्टिकल एस्पेक्ट जैसे कि उपग्रह बिंब है, सुदूर संवेदन आंकड़े हैं, इनकी अवस्थाएं और अलग-अलग थ्योरी क्या कहती है, हमें वो पढ़ना होता है। तीसवें टॉपिक में हमें मौसम उपकरणों का उपयोग, जैसे तापमापी है, आर्द्र और शुष्क बल्ब तापमापी है, अलग-अलग तापमापी है, ये वायु दिशा सूचक यंत्र, वर्षा मापक यंत्र, ऐसे बहुत सारे यंत्र जो कि प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है और लैब असिस्टेंट के हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सीखने के हिसाब से वो हमें देखने होते हैं। इकतीसवां टॉपिक है मौसम चार्ट्स का प्रयोग, ये भी कहीं ना कहीं आपके प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स आपकी लैब के अंतर्गत आ जाते हैं। इसमें वायु दाब, हवा एवं वर्षा वितरण का वर्णन, ये टॉपिक आप तभी पढ़ पाओगे जब आप पहले जो टॉपिक देखे हमने चौबीस नंबर से पहले जो बेसिक थ्योरी है अपनी ज्योग्राफी की वो देखी होगी, तभी यहां पर आप ज्यादा अच्छे से चीजों को समझ पाओगे। बत्तीसवां है भूगोल की परिभाषा, प्रकृति, विषय क्षेत्र एवं महत्व। यहां से आपका शुरू हो जाएगा कौन सा, मानव भूगोल। भाई हम देखते हैं कैसे भूगोल को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा जाता है, भौतिक भूगोल और मानव भूगोल। तो भौतिक भूगोल तो अभी इकतीस तक आपने देख लिया, अब यहां से मानव भूगोल को हमें देखना होगा कैसे मानव विकास की अवधारणा आई है। अलग अलग बड़े बड़े अर्थशास्त्रियों ने, भूगोलवेत्ताओं ने मानव विकास के बारे में क्या बात की है, ये सारी चीजें। इसके अलावा कृषि क्षेत्र है, द्वितीयक क्षेत्र है, ये भी टॉपिक इसी के अंतर्गत आ जाते हैं, इसको डिटेल में बताया गया है। नेक्स्ट टॉपिक है विश्व की जनजातियां। अब मानव भूगोल के अंतर्गत हमें जनजातियों को पढ़ना होता है कि विश्व की प्रमुख जनजातियां जैसे कि एस्किमो, बुशमैन, गोंड, भील, ये कहां कहां पाई जाती है, इनकी प्रमुख विशेषताएं क्या है और इनके आर्थिक और सांस्कृतिक विशेषताएं क्या है, मुख्य रूप से हमें ये देखना होता है। नेक्स्ट है जनसंख्या का वितरण, घनत्व और इसको प्रभावित करने वाले कारक। अब चौंतीस टॉपिक और पैंतीसवां टॉपिक और इसके बाद एक और टॉपिक आएगा जिसमें प्रमुख रूप से हमें जनसंख्या के बारे में बात करनी होती है। जनसंख्या के बारे में क्या-क्या बातें करनी होती है, जनसंख्या किसे कहते हैं, जनसंख्या वृद्धि क्या होती है, जनसंख्या वितरण क्या है, जनसंख्या घनत्व क्या है, ये लिंगानुपात क्या है, साक्षरता दर क्या है, और भारत के संदर्भ में कुछ आंकड़े हमें देखने होते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक मैंने बताया कि जनसंख्या के बारे में हमें कुछ बेसिक बातें, जनसंख्या संरचना, आयु वर्ग, ये लिंगानुपात, ये ग्रामीण और नगरीय जनसंख्या का क्या अनुपात रहता है, और मुख्य रूप से भारत के संदर्भ में, और भारत के संदर्भ में भी 2011 की जनगणना के हिसाब से। नेक्स्ट टॉपिक भी जनसंख्या से संबंधित ही है कि जनसंख्या का प्रवास क्या होता है। प्रवास मतलब एक जगह से दूसरी जगह पर जाना प्रवास कहलाता है। प्रवास को प्रभावित करने वाले कारण कौन से हैं, कुछ सकारात्मक कारण है, कुछ नकारात्मक कारण है। मतलब कि कुछ कारण ऐसे होते हैं जो इस जगह को छोड़ने के लिए लोगों को बाध्य करते हैं, और कुछ कारण ऐसे होते हैं जो दूसरी जगह पर लोगों को जाने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। तो ये प्रवास के बारे में बेसिक बातें हमें देखनी होती है। फिर है मानव विकास की संकल्पना, कैसे स्टार्टिंग के टाइम में जीडीपी के आधार पर ही किसी देश का मानव विकास माना जाता था, लेकिन समय के बाद अलग-अलग जो अर्थशास्त्री हुए, भूगोलवेत्ता हुए, उनके अनुसार जैसे कि भारत के प्रोफेसर अमर्त्य सेन जी और पाकिस्तान के डॉक्टर महबूब उल हक जी द्वारा मानव विकास की अवधारणा का प्रतिपादन किया गया था, और उसी के हिसाब से हमें देखना है कि आधुनिक समय में, आज वर्तमान समय में कैसे मानव विकास की अवधारणा चेंज हुई है, संकल्पना चेंज हुई है। फिर हमें देखना होता है अधिवास यानी कि सेटलमेंट, कैसे ग्रामीण और नगरीय अधिवासों के प्रकार होते हैं, उनके प्रतिरूप क्या है, उनकी समस्या क्या है, ग्रामीण क्षेत्रों की समस्या क्या है, नगरीय क्षेत्रों की समस्या क्या है। अब नगरीय क्षेत्रों में भी एक बड़ी समस्या है, लेकिन उसको अलग टॉपिक के अंतर्गत देखा गया है। बोला है कि कच्ची बस्तियों की समस्या क्या है और उनके समाधान, समस्या और समाधान दोनों के बारे में हमें बात करनी होती है। नेक्स्ट है अपना प्राथमिक व्यवसाय। प्राथमिक व्यवसाय मतलब कि हमें प्राकृतिक संसाधनों से सीधी चीजें मिल रही है, वो प्राथमिक व्यवसाय या प्राथमिक क्रियाओं के अंतर्गत आ जाता है। जैसे कि खेती का काम है, खनन का काम है, आखेट है, पशुपालन है, तो इनके बारे में बेसिक चीजें।
इनकी विशेषताएं क्या-क्या है और विश्व के प्रमुख क्षेत्र कौन-कौन से हैं इनके संदर्भ में। नेक्स्ट है आपका द्वितीयक व्यवसाय। भाई इकतालीसवां टॉपिक था आपका प्राथमिक व्यवसाय, तो यहां पर द्वितीयक व्यवसाय है जिसमें हम प्रमुख रूप से उद्योगों को देखते हैं, निर्माण कार्य, विनिर्माण कार्य को देखते हैं। तो उद्योगों में या द्वितीयक व्यवसाय में कौन-कौन से प्रकार के काम आते हैं, उनको, उनकी कौन-कौन सी विशेषताएं और विश्व के प्रमुख क्षेत्र कौन से, साथ ही भारत के प्रमुख क्षेत्र हैं कौन से हैं वो देखने होते हैं। फिर हमें देखना होता है तृतीयक व्यवसाय, चतुर्थक व्यवसाय और पंचम व्यवसाय। तृतीयक व्यवसाय, चतुर्थक व्यवसाय और पंचम व्यवसाय में प्रमुख रूप से सेवाओं वाले काम आते हैं, जैसे कि टीचिंग का काम है, डॉक्टर का काम है, जैसे वकील का काम है, परिवहन का काम है। सेवा का काम मतलब कि ऐसा नहीं कि फ्री में किया जा रहा है, बल्कि इसमें प्रत्यक्ष रूप से कोई चीज नहीं दी जाती है, बल्कि नॉलेज का ट्रांसफर किया जाता है, सामान का ट्रांसफर किया जाता है। तो तृतीयक, चतुर्थक और पंचम व्यवसाय के अंतर्गत हमें ये देखना होता है। फिर हमें परिवहन के बारे में भूतल परिवहन देखना है। भूतल मतलब जमीन का परिवहन, जैसे कि आपका सड़क मार्ग है, रेल मार्ग है, प्रमुख रूप से हमें ये देखना होता है। विश्व के प्रमुख राजमार्ग कौन से हैं, प्रमुख रेल मार्ग कौन से हैं, इनकी विशेषताएं कौन सी है। फिर है आपका जल परिवहन, पानी के माध्यम से कैसे परिवहन, जैसे बड़े-बड़े जहाज है, छोटे-छोटे जहाज है। विश्व के प्रमुख बंदरगाह कौन से हैं, इसके अलावा ये स्वेज और पनामा नहर, इन दो प्रमुख नहरों के बारे में हमें देखना होता है। भारत के प्रमुख बंदरगाह कौन से हैं, विश्व के कुछ प्रमुख बंदरगाह हैं, उनके बारे में हमें देखना होता है। फिर है आपका वायु परिवहन, भाई स्थल परिवहन हो गया, जल परिवहन हो गया, वायु परिवहन के बारे में हमें देखना होता है कि विश्व के प्रमुख वायु मार्ग कौन से हैं, हवाई अड्डे कौन से हैं। परिवहन के बाद आता है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कैसे चलता है, कैसे कोई देश ज्यादा आयात कर पाता है और कोई देश को ज्यादा निर्यात, कैसे कोई देश को ज्यादा निर्यात करना पड़ता है और कैसे कोई देश ज्यादा आयात कर पाता है। साथ ही भारत की भूमिका और WTO, world trade organisation, विश्व व्यापार संगठन के बारे में हमें देखना होता है। नेक्स्ट है आधुनिक जनसंचार के उपकरण। परिवहन हो गया, अब जनसंचार के बारे में। जनसंचार मतलब कैसे आप घर बैठे एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से संपर्क कर पाता है, जनसंपर्क। इसमें हमें प्रमुख रूप से रेडियो के बारे में भी देखना होता है, दूरदर्शन के बारे में भी देखना होता है और उपग्रह संचार प्रणाली जिसकी वजह से मोबाइल वगैरह चल पाते हैं, उनके बारे में हमें देखना होता है। नेक्स्ट है पर्यावरणीय समस्याएं, जिसमें प्रदूषण है, एसिड रेन है, अम्ल वर्षा है, हरित गृह प्रभाव, ग्लोबल वार्मिंग है, ओजोन परत कैसे पतली होती जा रही है, इसमें छेद होता जा रहा है, इनके कारण क्या है और इनके लिए क्या किया जा सकता है वो भी हमें देखना होता है। लेकिन इसके लिए क्या किया जा सकता है वो हमें नेक्स्ट टॉपिक यानी कि वैश्विक पर्यावरणीय सम्मेलन, पर्यावरण समस्याओं को सुलझाने के लिए वर्ल्ड के सारे ही देश, लगभग सारे ही देश अलग-अलग मीटिंग करते रहते हैं। जैसे कि उन्नीस सौ बानवे में पृथ्वी सम्मेलन हुई और उसके हर 10 साल 2002, 2012 में सम्मेलन होते ही जा रहे हैं। इनके बारे में हमें देखना होता है। ये यूएनएफसीसी क्या है, यूएनसीसीडी क्या है, इनके बारे में हमें देखना होता है। नेक्स्ट टॉपिक है संसाधनों की संकल्पना, उनका वर्गीकरण, उनका संरक्षण और पोषणीय विकास। पोषणीय विकास मतलब सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है।
संसाधन, संसाधनों का अति उपयोग कैसे हो रहा है, उनको बचाने के लिए क्या किया जा सकता है, उनका वर्गीकरण कैसे किया जा सकता है, और ये सतत पोषणीय विकास या पोषणीय विकास क्या होता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है। नेक्स्ट है आपके अजैविक संसाधन। अजैविक संसाधन जिनमें जीव नहीं होता है, जो निर्जीव होते हैं, जैसे कि आपका जमीन है, पानी है, खनिज संसाधन है, इनमें भी लौह अयस्क है, तांबा है, एल्यूमिनियम है, इनके बारे में हमें प्रमुख रूप से देखना होता है। नेक्स्ट है ऊर्जा संसाधन। अब ऊर्जा संसाधन को भी दो भागों में देखना होता है हमें, परंपरागत ऊर्जा संसाधन और गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधन। ये क्या होता है ऊर्जा संसाधन? वो संसाधन जिनसे हमें ऊर्जा मिलती है, बिजली मिलती है, एनर्जी मिलती है, परंपरागत और गैर परंपरागत। परंपरागत में क्या आएंगे? जो खत्म हो जाएंगे निकट भविष्य में यदि मानव जाति ऐसे ही प्रयोग करती रही, जैसे कि कोयला है, आपका पेट्रोलियम है, ये जल विद्युत है। इसके अलावा गैर परंपरागत में जैसे कि आणविक ऊर्जा है, जैविक ऊर्जा है, पवन ऊर्जा है, सौर ऊर्जा है, इनके बारे में हमें देखना होता है। इनकी प्रमुख विशेषताएं क्या है, इनको बढ़ावा देने के लिए विश्व और भारत के संदर्भ में कौन-कौन से प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं और कौन-कौन से क्षेत्र इन ऊर्जा प्रोडक्शन के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। नेक्स्ट टॉपिक है अपना कृषि के प्रकार। भाई कृषि हमने देख लिया था प्राथमिक क्रियाओं के अंतर्गत, अब हमें देखना होता है इस टॉपिक के अंतर्गत कृषि के प्रकार, जैसे कि निर्वहन कृषि क्या है, ये व्यापारिक कृषि क्या है। मुख्य रूप से हमें जैविक कृषि के बारे में देखना होता है, ये शुष्क और आर्द्र और गहन कृषि क्या है। इसके अलावा उत्तरी पूर्वी भारत में प्रमुख रूप से झूम खेती, स्लैश और बर्न जिसे कहा जाता है, स्थानांतरित खेती भी जिसे कहा जाता है, उसके बारे में हमें देखना होता है। नेक्स्ट टॉपिक है मुख्य फसलें भारत के संदर्भ में, जैसे कि गेहूं है, चावल, कपास, गन्ना, चाय, इसी कुछ प्रमुख फसलों के बारे में हमें देखना होता है। इनके लिए किस किस प्रकार की जलवायु, तापमान, बारिश चाहिए, मिट्टी कौन सी चाहिए और भारत में प्रमुख रूप से कौन से क्षेत्रों में ये ज्यादा उगती है। नेक्स्ट टॉपिक है अपना भारत में औद्योगिक विकास। भारत में औद्योगिक विकास कैसे धीरे धीरे भारत आजादी के बाद से औद्योगिक विकास के मामले में बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है। सरकार की औद्योगिक नीतियां कौन-कौन सी आई है और प्रमुख उद्योग कौन-कौन से हैं, जैसे कि भारत के संदर्भ में इंपॉर्टेंट उद्योग है लोहा है, इस्पात है, एल्यूमिनियम, सीमेंट, सूती वस्त्र, इनके बारे में हमें देखना होता है किस किस प्रकार के इनपुट चाहिए और प्रमुख रूप से भारत के कौन से क्षेत्र इसमें फेमस है। नेक्स्ट टॉपिक है अपना क्षेत्रीय नियोजन, प्रादेशिक असंतुलन, मरु विकास कार्यक्रम और जनजातीय विकास कार्यक्रम। ऐसे कार्यक्रम जो कि लोकलाइज्ड कार्यक्रम है, यानी कि अलग-अलग क्षेत्रों की समस्याओं को सुलझाने के लिए, जैसे कि आपके राजस्थान के पश्चिमी क्षेत्र में मरुस्थलीकरण की प्रॉब्लम ज्यादा है, तो कैसे उस क्षेत्र को, मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए और उस क्षेत्र का विकास करने के लिए ये प्रोग्राम चलाया जा रहा है, मरु विकास कार्यक्रम। इसके अलावा जो जनजातीय क्षेत्रों है, उनका विकास करने के लिए कौन-कौन से कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं उनके बारे में हमें देखना होता है। नेक्स्ट टॉपिक है विकास एवं नियोजन, साथ ही गरीबी उन्मूलन, रोजगार कार्यक्रम जैसे कि मनरेगा है और उसकी भूमिका और प्रभाव क्या है। प्रमुख रूप से इस टॉपिक में हमें प्लानिंग के बारे में देखना होता है, प्लानिंग कमीशन क्या है, ये अलग-अलग पंचवर्षीय योजना क्या आ गई है, और फिर नीति आयोग क्या है, प्लानिंग कमीशन को हटा के, योजना आयोग को हटा के ये नीति आयोग क्या है। इसके अलावा गरीबी और रोजगार के बारे में कुछ बेसिक बातें, रोजगार कितने, बेरोजगारी कितने प्रकार की होती है, कारण क्या है, इसके सॉल्यूशन क्या है, गरीबी क्यों है, इसके लिए अलग-अलग कौन-कौन सी समितियां आई है, उन्होंने क्या-क्या रिकमेंडेशन दिया है इसको हटाने के लिए और कौन-कौन से प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं, और एक विशेष प्रोग्राम है मनरेगा, उसके बारे में हमें बहुत सारी बातें देखनी होती है। इसके अलावा हमें पोषणीय विकास, भाई पोषणीय विकास बीच में भी एक टॉपिक आया था, लेकिन पोषणीय विकास को और डिटेल में हमें देखना होता है। पोषणीय विकास मतलब सस्टेनेबल डेवलपमेंट, इसके परंपरागत और आधुनिक दृष्टिकोण क्या है, अलग-अलग समितियां क्या बनी है, ये ब्रंटलैंड आयोग जो कि 1980 के दशक में बना था, इसने कैसे इस अवधारणा का विकास किया है, वो हमें देखना होता है। फिर आपका नेक्स्ट टॉपिक है ग्रामीण विकास, जिसके संदर्भ में हमें प्रमुख रूप से डेयरी और कुटीर उद्योग के बारे में, पशुपालन के साथ साथ हमें डेयरी और कुटीर उद्योग जो घरेलू स्तर पर किए जाते हैं उनके बारे में हमें देखना होता है। इसके अलावा प्रमुख उद्योग जैसे सूती वस्त्र और सीमेंट उद्योग के बारे में हमें देखना होता है। ये उद्योगों की बातें बीच में की थी, उसी के अंतर्गत ये टॉपिक आपका कवर हो जाएगा। खनिजों के अंतर्गत प्रमुख रूप से संगमरमर, तांबा, जस्ता, चांदी, टंगस्टन, जिप्सम, पेट्रोलियम, इनके बारे में हमें देखना होता है। क्या-क्या विशेषताएं हैं भारत के संदर्भ में, प्रमुख रूप से कौन-कौन से क्षेत्र किस खनिज के लिए ज्यादा फेमस है और सरकारों के माध्यम से इनके लिए कौन-कौन से प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं। फिर है प्रमुख सिंचाई परियोजनाएं। प्रमुख सिंचाई परियोजनाएं जैसे कि प्रमुख बांध कौन से हैं भारत के संदर्भ में, प्रमुख नहरें कौन सी है जैसे कि इंदिरा गांधी नहर है, इनके बारे में हमें देखना होता है। राजस्थान के संदर्भ में हमें चंबल परियोजना है, माही परियोजना है, इनके बारे में हमें देखना होता है। नेक्स्ट टॉपिक है, यहां से वापस आपका प्रैक्टिकल एस्पेक्ट शुरू हो जाता है, मानचित्रों के बारे में हमें देखना होता है। और इस टॉपिक में प्रमुख रूप से हमें थीमेटिक मानचित्र पढ़ने होते हैं। थीमेटिक मानचित्र मतलब आपको अलग-अलग प्रकार के बहुत सारे मानचित्र देखने होंगे, जैसे कि विश्व के संदर्भ में और भारत के संदर्भ में खेती का मैप देखना होगा, खेती का मानचित्र देखना होगा। विश्व के संदर्भ में और भारत के संदर्भ में उद्योगों का मैप देखना होगा, आपके जलवायु वर्गीकरण देखना होगा, वनों का मैप देखना होगा। ये क्या है, थीमेटिक मैप है। एक एक क्षेत्र के लिए अलग-अलग मैप हमें बनाने आने चाहिए और उनको पढ़ना आना चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक है अपना 65, आंकड़ों का निरूपण, आरेखों की संरचना, दंड आरेख, चक्र आरेख और प्रवाह आरेख। अलग-अलग प्रकार के आरेख कैसे बनाए जाते हैं, ये इनका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कैसे किया जा सकता है, ये चीजें हमें देखनी होती है। और नेक्स्ट टॉपिक है अपना भौगोलिक सूचना तंत्र का परिचय एवं अनुप्रयोग। ये टॉपिक भी आपके प्रैक्टिकल एस्पेक्ट के अंतर्गत आ जाएगा। तो टोटल हमें लैब असिस्टेंट भूगोल वाले एग्जाम के लिए भूगोल भाग ब में मुख्य रूप से हमें छियासठ टॉपिक पढ़ने होते हैं। अच्छा, इन टॉपिक को पढ़ना क्या, पढ़ना कैसे है? मुख्य रूप से आप देखोगे तो ये सारे के सारे टॉपिक कहीं ना कहीं एनसीईआरटी की बुक से उठाए गए हैं। इसमें प्रमुख रूप से कक्षा ग्यारह और कक्षा बारह। कक्षा ग्यारह में आपको दो किताबें मिलेगी और कक्षा बारह में भी दो किताबें मिलेगी। कक्षा ग्यारह में मुख्य रूप से भौतिक भूगोल के बारे में बात की गई है, विश्व का अलग और भारत का अलग। इसी प्रकार कक्षा बारह में मुख्य रूप से मानव भूगोल के बारे में बात की गई है, इसमें भी विश्व का अलग और भारत का अलग। तो यहां पर आपको टोटल चार किताबें तो देखनी ही देखनी है। कुछ टॉपिक आपको कक्षा दस और कक्षा नौ में भी देखने को मिल जाएंगे, लेकिन कक्षा दस और कक्षा नौ की किताबें तब पढ़नी है जब आप ये चार किताबें कंप्लीट कर लो। इन टॉपिक को आसानी से समझाने के लिए मिशन ज्ञान चैनल पर अलग-अलग टॉपिक के बहुत ही आसानी से वीडियोस बनाए गए हैं जो कि टू the point है, आप उनको भी रेफर कर सकते हो आपकी समझ को और ज्यादा बढ़ाने के लिए। तो आज के इस सेशन में हमने मुख्य रूप से लैब असिस्टेंट भूगोल के भूगोल सिलेबस को बहुत ही डिटेल में और टू the point discuss किया है। आशा है कि आज का यह सेशन आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा। मिशन ज्ञान के इस चैनल से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।